Shri Kaushalendra Kumar.
आपने मुझे महामहिम राष्ट्रपति जी के अभिभाषण पर धन्यवाद प्रस्ताव में चर्चा लेने का मौका दिया, इसके लिए सभापति महोदय बहुत बहुत धन्यवाद। महोदय, आज देश में सरकार अमृत काल के 25 वर्ष का कालखंड मना रही है, लेकिन हम लोग क्षेत्र में जब घूमते हैं, जा रहे हैं, तो जनता पूछती है हम लोग से कि अमृत काल क्या है। ये अमृत महोत्सव आप लोग मना रहे हैं, सरकार मना रही है, लेकिन जनता को इसका लाभ नहीं बुझा रहा है। सभापति महोदय, जनता उसी हालत में है जो पहले था। सरकार लगातार 9 वर्षों से सरकार में थे, हम लोग भी सरकार में थे। उस समय भी माननीय प्रधानमंत्री जब बने थे तो उस समय ने वादा किया था कि जब हमारी सरकार बनेगी तो दूसरे देशों में जितना काला धन है वो सब लाएंगे और हर लोगों को ऐसे ही 15-15 लाख रुपया मिल जाएगा। कई चीज उन्होंने कहा था। उन्होंने कहा था कि बेरोजगार को मैं रोजगार दूंगा, 2-2 करोड़ साल में नौकरी दूंगा, आज तक नहीं हुआ। उन्होंने कहा था कि सांसद आदर्श योजना चलाएंगे। आज हम लोग सांसद, सारे सांसद लोग हैं, आदर्श ग्राम योजना सब लोगों ने लिया, लेकिन उसके लिए बजट में या कोई चर्चा नहीं है कि कैसे उस गांव का विकास हो, कैसे उस पंचायत का विकास हो, इसकी चर्चा आज तक नहीं किया गया। सभापति महोदय, खास करके प्रधानमंत्री जी ने जो वादा किए थे, मैं चाहूंगा कि वो अपने भाषण में इसको जरूर उद्धृत करें कि बेरोजगारों को रोजगार कैसे मिले। 2 करोड़ नौकरियां जो नहीं मिला है, 9 साल हो गया, 9 दूनी 18 करोड़ लोगों को नौकरी कहां से लाएंगे जब भारत सरकार से वैकेंसी नहीं हो रहा है। लोग कह रहे हैं कि हम समा, हम समा इसी सरकार चला रहे हैं, सबका साथ सबका विकास कर रहे हैं। इसमें कहीं न कहीं हम लोग सरकार की जो चर्चा हो रही है उसमें कहीं भी चर्चा तक नहीं है। हम बिहार से आते हैं सभापति महोदय, बिहार एक पिछड़ा राज्य है। वहां 3 बार, एक बार नहीं, दो दो तीन तीन बार पूरी विधानसभा ने सभी पार्टियों के लोगों ने बिहार को विशेष राज्य के दर्जा के लिए मांग रखते आ रहे हैं। और हम लोग एनडीए की सरकार जब बिहार में थी तो सारे लोगों ने, बीजेपी के लोगों ने भी कहा कि भाई पिछड़ा राज्य है, इसको आगे बढ़ने के लिए विशेष राज्य का दर्जा मिलना चाहिए। अभी हमारे साथी बता रहे थे, कई आंध्र के लोग, उड़ीसा के लोग, मध्य प्रदेश के लोग, कई लोग मांग कर रहे हैं, सबको मिलना चाहिए। आखिर पिछड़ा राज्य जो है वो कैसे आगे बढ़ेगा? उसको आगे लाने के लिए तो विशेष राज्य का दर्जा देना होगा, तब बिहार में उद्योग खुलेंगे। बिहार में उतना ही नहीं सभापति महोदय, बिहार पहले झारखंड के साथ था, झारखंड अलग हो गया। अब बिहार में उत्तरी बिहार चले जाइए तो दहाड़ से परेशान है। तेरह जिला उससे लगातार प्रभावित होता है। हर साल नेपाल से पानी चलता है और बिहार के तेरह जिले को सम्मिलित कर देता है जलमग्न, जिसकी योजना लगातार हम लोग तीसरी बार के सांसद हैं, हर साल इस बात को उठाते हैं कि कोई न कोई समाधान होना चाहिए कि नेपाल से जो पानी आता है वह दूसरा देश है नेपाल, राज्य का विषय नहीं है। जब तक भारत सरकार नहीं चाहेगी जब तक उसका समाधान नहीं होगा, लेकिन आज तक उसका समाधान का कोई इसमें चर्चा नहीं है। सभापति महोदय, मैं प्रधानमंत्री से मांग करता हूं कि आप अपने भाषण में बिहार को कैसे पिछड़ेपन को समाप्त करने का उपाय आप करेंगे, इसके बारे में जरूर बताएं। उतना ही नहीं सभा सभापति महोदय, लगातार विशेष राज्य के दर्जा के सवाल पर हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी भी बात किए, कई बार आकर प्रधानमंत्री से मिले, लेकिन आज तक उस पर कोई चर्चा नहीं किया गया। सभा, सभापति महोदय, खास करके लोग कहते हैं कि गरीबों की हम लगभग 80 करोड़ गरीबों का अनाज कोविड के समय से दे रहे हैं, उसके लिए एक साल और बढ़ा दिया गया है। आप एक तरफ कहते हैं कि गरीबों का विकास हमने किया है, अगर गरीब का विकास होता तो खाने के लिए अनाज दिल्ली से जाता। मैं चाहता हूं कि देश में गरीबों का विकास ऐसा हो कि उसके हाथ में काम मिले, उसके बच्चों को काम मिले, तब होगा देश का विकास। और बिहार और आंध्र पिछड़ा रहेगा, उड़ीसा पिछड़ा रहेगा, देश आगे नहीं बढ़ सकता है। इसलिए मैं इस अभिभाषण में इसकी कोई चर्चा नहीं है। खास करके नारी शक्ति, नारी शक्ति आपने क्या किया भाई? आपको तो चाहिए, नौ साल हो गया सरकार का, आप लाइए कि महिलाओं के हम 50 परसेंट आरक्षण देंगे लोकसभा में और विधानसभा में, तब नारियों का सम्मान मिलेगा। ऐसे थोड़े नारी का सम्मान मिलेगा। आप बिहार की तुलना, बिहार के मुख्यमंत्री जी को मैं बधाई देना देना चाहता हूं सभापति महोदय, कि बिहार में महिलाओं के लिए उन्होंने जो काम किया, आज उदाहरण के तौर पर है कि अभी नौकरी में चले जाइए, 35 परसेंट उन्होंने आरक्षण दिया बिहार में। आज उसी का देन है कि पूरे देश का पहला राज्य बन गया बिहार, जहां सबसे ज्यादा महिला सिपाही बिहार में है। यह है बिहार का कमाल। मैं माननीय प्रधानमंत्री से चाहूंगा कि नारी का आप सम्मान देना चाहते हैं तो निश्चित रूप से आप बिल लाइए और महिलाओं को 50 परसेंट विधानसभा में और लोकसभा में आरक्षण देकर के महिलाओं को आगे बढ़ाइए। उत, उतना ही नहीं सभापति महोदय, अभी सभापति महोदय का मिनट, राहुल गांधी जी का माननीय राहुल गांधी जी का सभापति महोदय भाषण हम लोग सुन रहे थे, उन्होंने जो चर्चा किया है, मेरा सदन से मांग है वो जो बात उन्होंने कहा है उसकी जांच करा लेने में क्या दिक्कत है, उसको उच्च स्तरीय जांच करा लिया जाए, यही मेरी मांग है।
धन्यवाद। समाप्त कीजिए। चार और मेंबर्स आपके पार्टी के साथ, चार और मेंबर्स।
आज आपने मौका दिया, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद। श्री पिनाकी मिश्रा जी।